इस वीडियो अपडेट में हम बात करेंगे बिहार के मुझपरपूर से सुगावली के बीच बन रहे डबल रेलवे लाइन के अपडेट के बारे में जो की रेलवे की तरफ से जारी की गई है तो चलिए शुरू करते हैं आज का यह लेटेस्ट वीडियो अपडेट उससे पहले हमारे चैनल को नहीं किये सब्सक्राइब तो कर ले सब्सक्राइब दरसल मुझपरपूर से सुगवली के बीच रेल लाइन प्रोजेक्ट को लेकर एक गुर्ड नूज निकल के सामने आ चुकी है बिहार के मुझपरपूर से बनने वाला इस लाइन को जल्द से जल्द कंप्लीट करने का आदेस जारी किया गया है मुझपरपूर सुगवली रेल रूट का रास्ता अब साप होता दिख रहा है और ऐसे में जमीन खरित की प्रकडिया लगभग कंप्लीट होने वाली है और इस प्रोजेक्ट के पूरे होने का भी रास्ता कंप्लीट दिख रहा है ऐसे में जमीन अधिगरन को लेकर 54 करोड रुपे पहले ही आवंटित किये जा चुके हैं और इसके अलाबे अगर और अधिकरासी की आवसकता पड़ेगी तो रेल वे की ओर से भुवर जनकारियले को उपलब्द कराया जाएगा इसी बीच कांटी मीनापूर और मोतिपूर के एक ग्याड़ गाओं में भूमी अधिगरन किया जाड़ा है मुझपरपूर सुगोली रेलवे लाइन के दहुरी करन होने से नेपाल तक जाने में मदद मिलेगा ऐसे में मुझपरपूर सुगोली रेलखन पर चल रहे दहुरी करन कारी को लेकर मोतिहारी कोट रेलवे स्टेशन के पास एक विशाल पेड काटने के लिए निर्मान विभाग द्वारा दो पहर दो बच कर पांच मिनट पर सुरू किया गया जो कि 5 बच कर 15 मिनट पर कम्पलीट हुआ जिस वज़ा से 3 घंटे का ट्रैफिक और पावर ब्लॉक लिया गया हाला कि निर्धारित अबधी में कारे पूरा नहीं हो सका और 30 मिनट का फिर से ब्लॉक लेना पड़ा जिसके चलते सारे 3 घंटे तक ट्रैणों का परीचालन बाधीत रहा इसी बीच मुझपरपूर से नरकटिया गज जा रही सावारी यानि की पैसंज ट्रैन और मैसी रक्सौल पैसंज ट्रैन को भी देरी से चलाया गया वही नरकटिया गज मुझपरपूर एक्सप्रेस ट्रैन को विलंब से रवाना किया गया आने वाले नए ट्रैनों के लेटेस्ट अबडेट के साथ कई और जानकारी के बारे में बात करेंगे या वीडियो के साल लगा कमेंट बॉक्स में बता है और इस वीडियो को सेयर कड़ें लेटेस्ट अबडेट के लिए